नेक्स्स टॉपिक है फ्रेइम ऑफ रेफन्स आपकी जो मेकैnex का जो पेपर है उसकी फर्स स्टुट स्टॉपिक है वह आपका फृर्म ऑफ रेफरेंस इसको इनन में निड़दीश तंत्र कहते है तो एक बढ़ा जाना पेच्णा टोपिक जो आपने कई vak पड़ा है पिष् इन सब की पोजिशन कहें या इन सब की जो स्टेट है उसको फाइंड़ करने के लिए हमें से एक रिफ्रेंस फ्रेम के जूरवुत पड़ती है जिसके रिस्पेक्ट में हम यह देखते हैं कि बोगल पार्टिकलग टाइम के रिस्पेक्ट में पोजिशन है पपार, का अगर उसकी जिर्ट आप के असंसर रहे हैं? अगर मुझे स्केल से मेयजर्मेंट करना है इसकेल को तो तो में सब्सक्राई लेता हूं इसकेल पर लुक्ट के जिरो ने चला सुने हो पार सौम फिक्स रहेगा तो जीरो हमारे एक तरह से जीरो से अटेच कोई फ्रेम है तो वह हमारा फ्रेम ओफ रेफरेंस हो गया तो उसके रिस्पेक्ट में हम सारी लंबाई चोड़ाई जो भी है वह मेजर्मेंट करते हैं अगर वन ऐमेंशन है तो क्योग एक एक सिस्टम में है टो डाइमंशन में है तो एकस वाई और थ्री है तो आएक सिस और अग्या जाएग यह सिर्ण हो तो डेइपेंट करते है वह जो ओरिजिन हैि आपका पॉंइंट में पेन्पोरे मशनी क्या रहना चाहिए वह चेंस भी घड़ी को आप किसी पोजिशन पर रखो कहीं ले जाओ उसका जो 12 जो लिखा होता है बिसकील जीरो है उससे आप जब टाइम मिज़र करते हो तो वह आपका रेफरेंस पॉइंट हो गया इस तरह से आपके पास कई सार एक्जामपल हो सकता है स्केल का हो गया, आप गड़ी का देख लिया आप तोल माप करते हैं जो किलोग्राम में मेजरमेंट करते हैं तो उसमें भी आप एक reference level लेते हैं उसके उपर नीचे जो भी है वह आप इस तरह से करते हैं तो इन सब में एक पॉइंट चाहिए होता है जिसको की रेफरेंस पॉइंट कहते है और उस रेफरेंस पॉइंट या मोल बिंदू से जो अटेच फ्रेम होता है उसको निर्देश तंत्र कहता है यहां पर एक सिंपल सा एक्जामपल है कार्टिशन कॉडिनेट सिस्टम का जिस पार्टिकल की एकस एकस से जो डिस्टेंस है या या एकस से जो डिस्टेंस है या जैट एकस से जो डिस्टेंस है अगर वो हमें पता है तो हम उसकी पोजिशन पता लगा सकते हैं पोजिशन और टाइम की रिस्पेक्ट में उसकी उसकी जो स्टेट है उसको पता लगा सकते क्या वह स्टेट रेस्ट में है या वह मोशन की स्टेट में है और जब स्टेट पता लगी तो हम पता लगा सकते हैं कि वह उसकी विलास्टी क्या है मोमेंटम क्या है फोर्स क्या है एनर्जी क्या है वह सारी चीजे जो है हम पता लगा सकते हैं तो एक रेफरेंस पॉइंट ज यह आप जानते हैं थ्री डाइमेंशन में कोई पॉइंट है तो इसको वेक्टर फॉर्म इस तरह से लिखा जाता है तो यह एक सिंपल एग्जामपल था कार्टिशन कोडिनेट सिस्टम का अगर मुझे इस कार्टिशन कोडिनेट सिस्टम के अलावा कोई दूसरा निर्देश जिसको किया आप कहते हैं इनके यूजिस का आएं कारतिशन का यूजिस का अग्जामपल एक कार अगर चल रही है तो माझ लिजए वो कार जिस रोड में चल रही है तो वहां पर आपको एक पॉइंट फिक्स माझ लिजे रोड पर की हमारा ओरिजन होगे तो उसके रिस्प पर तो मैंने एक छोटा सा सेग्मेंट लिया माली यह 100 किलोमेटर कार चली तो 100 किलोमेटर तक तो मुझे कार्टेशन कॉर्टनेट सिस्टम में मेरा काम चल जाए लेकिन अगर मैं यह कह रहा हूं कि एक कंट्री से दूसरे कंट्री में आप स्ट्र educación श्रीव से लेकाओं आ आ के जाएगे तो आपका कर्वे 체्शर वहां पर आएगा एक जो री इक नेर्देश दूसर kじलों आएक तो वहां पर हिस्टों आपको निदेश स्ट्र काम निकराएगा आपड़ेगा गोल नेर्देश स्ट्र स्पेरिकल कोरिए ईस्टम आपक की जो पोजिशन है उसको हम किस से मेजर करेंगी तो हमारा जो कॉडिनेट सिस्टम होगा वो होगा स्फेरिकल कॉडिनेट सिस्टम ओके या या जो वैदर फोरकास्ट होता है जो मौसम विज्ञान है या जो तूफान चलते हैं चक्रवाद वगएरा तो उन सब की पोजिशन लोकेट करने के लिए हम स्फेरिकल कॉडिनेट सिस्टम यूज लेते हैं और सिलेंट्रिकल कॉडिनेट सिस्टम जो आपका बेलना कर कॉडिनेट सिस्टम है इसका यूज कहा आता है तो जहां पर भी इस प्रकार के जैसे की पाइप ले लिजा आप जिसमें से पानी फ्लो क के measurement के लिए हम जो coordinate system यूज लेंगे वो लेंगे आपका cylindrical coordinate system है ना तो एक simple सा example जी से tube light है आपका tube light tube light से जो light निकल रही है तो उसका wave front बनता वो कैसा बनता है वो आपका cylindrical wave front बनता है cylindrical coordinate system यूज लूँगा तो फिलाल आपके course में first year के अंदर spherical और cylindrical coordinate system नहीं है आपके जो course में है वो अभी फिलाल Cartesian coordinate system है और यह आपने बहुत अच्छे सापट रखा है तो एक simple सा example में आपको उदाया point पी लिए हमने Cartesian coordinate system में तो अगर यह रेस्ट में है तो इसकी position जो हो रहेगी R vector की form में एकस आई केप वाई जे केप और जेड केप लेकिन यही particle अगर movement कर रहा है motion कर रहा है तो यह time के respect में आपनी position चेंज करेगा और time के respect में आपनी position चेंज करेगा तो यह कहां पहुँचेगा यह किसी particle P1 से किसी particle P2, sorry किसी point P1 से P2 point तक पहुचेगा तो P1 की जो coordinates रहेंगे वो रहेंगे X1, Y1, Z1 और P2 के रहेंगे X2, Y2, Z2 और जो position vector है P1 का R1 vector और P2 का R2 vector तो दोनों की बीच में point P1 और point P2 की बीच में जो विस्थापन होगा या displacement है वो कितना हो जाएगा delta R vector तो delta R vector कितना हो जाएगा R2 vector minus R1 vector तो equation number 1 आपको मिलेगी time के respect में आप देखेंगे तो दोनों point एक point से दूसरे point पर जाने में जो time लगेगा वो कितना है delta T तो उसको हमने मान लिया T2 minus T1 तो equation number 2 हो गई तो अगर आपके बास position आगई आपके बास time interval है तो आप क्या निकाल सकते है उसकी velocity निकाल सकते है तो average velocity आप निकालेंगे equation number 3 के रूप में आपको मिलेगी तो equation number 3 से आपको average velocity मिल गई अगर आप किसी particular time interval किसी particular time पर निकालना चाह रहे है तो आप इंस्टेंटली उस point पर निकालना चाह रहे है तो delta T tanks to zero particular instant पर हमने velocity निकालनी है तो limit लगा देंगे और dr by dt velocity हो जाएगी equation number 4 अब जब velocity आगई तो time के respect में इसको differentiate करेंगे तो acceleration आजाएगा तो आपने पास equation number 5 मिलेगी आपको तो अगर आपको उस particle का उस particle का mass पता है तो आप यह पता लगा सकते हैं कि force कितना लाग रहा उस particle पर तो equation number 6 आपको f equal to m मिल सकती है तो यह सब चीजे तो होगी coordinate system basic एक idea coordinate system होते क्या है अब यह जो coordinate system आपका निर्देश तंत्र जो frame of reference जनरल टरम है आपका frame of reference तो जो आपका frame of reference वो दो परकार का होता है एक है आपका जड़त्विया और दूसरा जड़त्विया frame of reference तो इसकी एक simple definition है जड़त्वी निर्देश तंत्र वो जिसमें न्यूटन के प्रथम नियम का और जित्तिय नियम का पालन होता है प्रथम नियम जिसको जड़त्व का नियम का अगर वो नियम पालन होता है तो आपका frame of reference जड़त्व जड़त्वी निर्देश चंत्र कलाएगा और नहीं तो वो क्या कलाएगा और जड़त्विया या non-inertial frame of reference तो inertial frame of reference का एक कोई अच्छा example अगर आप दूड़ना चाहो तो practically ऐसा कोई frame of reference इस पूरे ब्रमान में नहीं है जो कि अपने आप में rest में या यह कहें कि वो inertial हो तो ब्रमान में ऐसा कोई भी frame of reference नहीं है जिसको कि हम वास्तविकता में कह सकें कि वो जड़त्वी निर्देश चंत्र हैं सारे ही frame of reference जो होते है वो आजड़त्वी निर्देश चंत्र होते हैं या जड़त्वी निर्देश चंत्र होते हैं या कि हमारी प्रत्वी पर कोई बी frame हम ले रहे हैं महաղ लीजिए जिस कमरे में बैट कर रहा हूं रहा हूं या जिस कमरे में बैट खुआ है, क्या वो rest में है, आपको लगएगा, हम बिल्कूर rest में। लेकिन वह रैस्ट में नहीं है क्योंकि वह कमरा जो है वह उस परत्वी पर है और प्रत्वी सूर्ज के चारओ तरफ और मोशन कर रही है तो क्या वो कमरा रेस्ट में हुआ नहीं हुआ तो आपका वो जो फ्रेम ओफ रेफरेंस है जिसमें आप खुद सोच रहे हो कि मेरी हार एक वस्तु जो मुझे यहां दिख रही है रेस्ट में है वास्पिक ताम में वो रेस्ट में ही है वो सूरज के चारो तरफ गति कर रही ह हमारे ये planetary system rest में है मतलब ये खुद भी कहीं ना किसी दूसरे जो है galaxy के अंदर movement कर रहा है motion कर रहा है तो कुल्मिला की बात ये है कि इस ब्रमांड का हरेक करण गतिशील है लेकिन practically हम इनके movement के करण जो एक तोरण उत्पन होता है अगर वो तोरण कम है तो हम मान सकते हैं कि वी चलो ये थोड़े दिर के लिए rest में है और हम आपना काम जो है approximation method से कर सकते हैं for suppose मैं आगे कोई example से इसको बताऊँगा जो आपका जड़त्वी निर्देश चंत्र है उसका कारण क्या है कि प्रत्वी पर उपस्तित या प्रत्वी की सता परस्तित हर एक वस्तू पर एक तोरण लगता है और उस तोरण की value 0 नहीं होती है उसकी value 10 to the power minus 2 meter per second square की कोटिकी होती है तो जब इतनी value होती है तो हम यह कह सकते हैं कि वस्तू पर कोई नहीं कोई तोरण लग रहा है या नि बल लग रहा है तो यानि बाहिए बल लग रहा है तो वस्तू इस तरह वस्ता में नहीं है लेकिन फिर भी 10 to the power minus 2 जो है range वो एक बहुत कम value है इसलिए हम उसको मान सकते हैं कि यह क्या है rest में है तो इन जनरल हम पर्थवी को पर्थवी परिस्तित किसी भी निर्देश तंत्र को हम थोड़ देर के लिए approximation के लिए inertial मान सकते हैं तो inertial frame of reference आपको समझ हो आगया होगा कि एक ऐसा frame of reference जिसके उपर कोई भी बाय यह बल नहीं लग रहा वास्तिता में तो लग रहा है लेकिन उसको नगड़े मान लेते हैं हम नगड़े मान लेंगे तो हम यह कहेंगे कि भी उस frame of reference पर कोई भी कर्ण जो है उस पर कोई बल नहीं लग रहा तो बल नहीं लग रहा तो हम यह कहेंगे कि f equal to ma जो कि external force वह 0 तो जब 0 है तो torrent की value क्या रहेगी 0 तो velocity क्या रहेगी नियत यानि कोई वस्तु अगर नियत अवस्था में है नियत अवस्था में गतिशिल है नियत वेक से गतिशिल है तो वो माली जए rest में है तो absolute rest में रहेगी तो फिर यह हमारा frame of reference inertial कहलाएगा एक example से इसको समझ सकते हैं यह frame of reference है जिसके अदर s जो है आपका जो s आपका frame of reference है s यह है rest में आपका s frame of reference हो गया rest में और जो s dash है वो x direction में v velocity से move कर रहा है तो point p जो है इसकी position, particle कोई भी particle है जो के move कर रहा है उसकी position s के respect में निकालें तो वो आएगी x, y, z और s dash के respect में निकालेंगे तो वो आएगी x prime, y prime, z prime अब position vector निकालो तो position vector क्या हो जाएंगे तो position vector आप देखें तो point p का जो position vector है वो s frame के respect हो जाएगा r vector और s dash के respect में या s prime के respect में r prime vector और जो o से o prime की displacement है वो जाएगा v prime, v vector t ठीक है तो अब simply है r vector जो हो जाएगा r prime प्लस o o prime vector के सम के वराबर और o की जगा हम v vector into t लिख सकता है तो equation number 1 आपको मिल जाएगी जहाँ v velocity जो है वो constant velocity है अब simple है यहाँ से आप क्या करें position आगई time के respect में इसको of clone कीजिए of clone करेंगे तो आपको dr prime upon dt equal to dr divided by dt minus v equation number 2 मिलेगी अब आप इसको एक वर फिट से time के respect में differentiate करें differentiate करेंगे तो आपको मिलेगी equation number 2 से equation number जो next आपके लिख रखी है d2 r prime by dt square equal to d2 r upon dt square minus 0 क्योंकि v constant है ना वे constant है तो उसका differentiation 0 हो जाएगा तो इससे हमें मिलेगा a vector prime equal to a vector ओके तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर अगर कोई frame of reference नियत वेक v से किसी एक दिशा में गतिशिल है तो उस पर स्थित कोई दूसरा जो कर्ण है वो भी नियत वेक से गतिशिल होगा यानि कि जो त्वरण है उसमें कोई परिवर्तन आपको नहीं मिलेगा दोनों frame के respect में तो इसलिए यह आपका क्या गलेगा inertial frame of reference तो इस क्लास में हम इतना ही बढ़ेंगे अगला जो हमारा टॉपिक होगा गैलेलेन ट्रांस्वरोशन वह हम अगली क्लास बढ़ेंगे